पहले तू झूठी मैं मक्कार, फिर जरा हटके जरा बच के एंड then सत्य प्रेम की कथा। ये साल बॉलीवुड की रोम कॉम फैमिली एंटरटेनर्स के लिए काफ़ी अच्छा रहा है। और आज फिर से एक और rom com family drama theatres पर रिलीज़ हुआ है। मूवी कैसी है जानेंगे कुछ ही देर में, बट उससे पहले hello everyone and welcome to Be Cinematic. और आज आप देख रहे हैं Karan Johar की डायरेक्शन में बनी मूवी Rocky Aur Rani Ki Prem Kahani का honest cinematic review. So that's being said, let's roll the intro. सबसे पहले Story की बात करें तो रॉकी एक रईस पंजाबी लड़का, रानी एक हाई क्लास बंगाली लड़की एक दूसरे से प्यार करते हैं। बट फ्यूचर में उनके रिलेशनशिप को लेकर कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए दोनों अलग-अलग एक दूसरे के घर में कुछ महीने गुजारने का प्लान करते हैं। सो इस डिसीजन से उनके ज़िंदगी में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आते हैं और दोनों लीड और उनके फैमिलीज किस तरह से एडजस्ट करते हैं, वो जानने के लिए ये मूवी आपको देखना पड़ेगा। अब मूवी के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं जो कि सरप्राइजिंगली काफ़ी सारे हैं। Number one, proper Bollywood masala. ये मूवी एक प्रॉपर Bollywood Masala है जिसमें बहुत ही बढ़िया ह्यूमर, इमोशन और ड्रामा का सॉलिड ब्लेंड है। एंड स्पेशली मूवी का ह्यूमर बहुत ही बढ़िया है। मेजॉरिटी कॉमेडी सीन्स अच्छे से काम करते हैं और इस मूवी में काफ़ी सारे मैसेजेस और सोशल कमेंट्री भी हम नोटिस कर पाते हैं जो मेजॉरिटीली काफ़ी अच्छे से वर्क करते हैं। Number two, Homage. इस मूवी में Karan Johar ने नए पुराने काफ़ी सारे आइकॉनिक बॉलीवुड सॉन्ग्स के थ्रू बॉलीवुड को एक ब्यूटीफुल Homage दिया है जिसे ऑडियंस बहुत इंजॉय करने वाले हैं। Number three, Performances. मूवी के सारे एक्टर्स ने अच्छा काम किया है। Ranveer has done tremendous job. Ranveer के अलावा शायद ही कोई एक्टर इतने बेहतरीन तरीके से रॉकी के कैरेक्टर को प्ले कर पाता। आलिया ने भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दिया है। इसके अलावा Dharmendra जी, जया जी और Shabana ji was too good. But surprisingly Tota Roy Chowdhury और Churni Ganguly ने अपने सपोर्टिव स्पेस में काफ़ी इम्पैक्टफुल परफॉर्मेंस दिया है। Number four, Karan Johar. इस तरह की मूवीज़ बनाना आसान नहीं है जहाँ पे कैरेक्टर्स एनवायरनमेंट काफ़ी रिच और हाई क्लास है जिससे मेजॉरिटी ऑडियंस कनेक्ट नहीं कर पाते। लेकिन इस सेटअप में भी ह्यूमर, इमोशन, ड्रामा और सोशल कमेंट्री के थ्रू जनरल ऑडियंस के लिए मूवी को एंटरटेनिंग बनाना, ये काम इंडिया में Karan Johar से बेटर शायद ही कोई डायरेक्टर कर पाएगा। So hats off to Karan Johar. अब Negetives की बात करें तो मूवी की एंडिंग थोड़ा सा स्ट्रेची फील होता है। जया जी के कैरेक्टर की राइटिंग और लेयर्ड और बेटर हो सकती थी एंड सेकेंड हाफ में ये सोशल कमेंट्री एक टाइम पर कुछ ज़्यादा ही फील होता है। बट ओवरऑल Rocky Aur Rani Ki Prem Kahani एक बहुत ही बेहतरीन फैमिली एंटरटेनर है और अगर आप अपने फैमिली के साथ एक अच्छा टाइम स्पेंड करना चाहते हो तो मेरी तरफ से ये मूवी हाईली रिकमेंडेड है। My ratings for Rocky Aur Rani Ki Prem Kahani is 3.5 out of 5।
सो that's it guys, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता है आपको क्या करना है। मिलते हैं बहुत ही जल्द हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and be awesome.